हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? मैं, मैं बिल्कुल ठीक ठाक और आशा करती हूँ कि आप सभी भी बिल्कुल ठीक होंगे। और जैसे कि मैंने प्रॉमिस किया था कि मैं आप सभी के लिए अपना हाउस टूर लाऊँगी, और तो इसी सीरीज़ में मैं आपके लिए आज लेके आई हूँ अपना किचन का टूर। किचन जो है मेरा पूरा वाइट है और सबसे पहले मैं एक डिस्क्लेमर देना चाहती हूँ, आपकी स्पेस आपके लिए सबसे अच्छी और प्यारी होनी चाहिए, ना कि दूसरे के लिए। ज़रूरी नहीं कि मुझे जो चीज़ पसंद है वो आप सभी को भी पसंद होगी। तो लेकिन जो भी मैंने सजाया है और बनाया है अपने मन मुताबिक और अपने पसंद के हिसाब से, टेस्ट के हिसाब से बनवाया है और ये सब मुझे बहुत पसंद है। तो आप सभी भी ये वीडियो में देखिए और इन्जॉय कीजिए। आई होप आपको पसंद आएगा। तो अगर पसंद आए तो ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो राइट हैंड साइड में ये मेरा प्लेटफॉर्म है। इसके ऊपर देखिए इस तरीके से मैंने कबर्ड्स बनवाए हुए हैं। ये ट्रॉली यूनिट है और लेफ़्ट साइड में कुछ इस तरीके से है, क्रॉकरी यूनिट है, साथ में सिंक दिया हुआ है और नीचे कुछ स्टोरेज के लिए स्पेस है जिसमें मैं अपना जो है बेकरी का आइटम रखती हूँ जो मुझे बेकिंग के लिए यूज़ होते हैं और जो मुझे ग्राइंडिंग के लिए चाहिए। तो मिक्सर है यहाँ पर, मिक्सर जार्स रखे हुए हैं, पीछे आप देख सकते हैं इंडक्शन रखा हुआ है और साइड में देखिएगा वुडन स्क्रूअर्स भी रखे हुए हैं, कभी मुझे कुछ तंदूरी खाना हुआ उसके लिए। और उसके जस्ट नीचे मेरा टोस्टर है क्योंकि मैं काफ़ी ब्रेड वगैरह टोस्ट करती हूँ। और साथ में ये जो मेरा ये किट है, बॉक्स है, इसमें मेरे पूरे बेकिंग के आइटम रखे हुए हैं, बेकिंग सोडा, आइसिंग से रिलेटेड ये सारी चीज़ें इसमें मैंने स्टोर करके रखी है। तो एक ही जगह पे रहता है सब सामान, तो इजीली आप निकाल के और उसको यूज़ कर सकते हो। और इसके ही जस्ट पीछे आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर हैंड ब्लेंडर रखा हुआ है और जिस कम चॉपे चॉपर भी इसी में है अटैच्ड। और ये जो है मेरे भाई ने मुझे गिफ्ट किया था, तो थैंक यू आशीष। सेकंड जो है शेल्फ, उसमें देखिए ये ग्रॉसरी का आइटम रखा हुआ है जो भी मैं परचेज़ करके लाती हूँ। वैसे तो मैं कंटेनर्स में फ़िल करके ही रखती हूँ, लेकिन जो एक्स्ट्रा जो पड़ा रहता है वो मैं इस तरीके से बास्केट में स्टोर करके रखती हूँ। वैसे तो मैं ज़्यादा कुछ लेती नहीं हूँ, जितना हमको मंथली लगता है उतना ही लेती हूँ। फिर भी कभी-कभी होता है कि थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा जो रहता है तो हम इस तरीके से इसको स्टोर करके रख लेते हैं।
तो बास्केट्स में स्टोर करने का ये फ़ायदा है कि आप पुल आउट कीजिए और इजीली आप उसमें जो भी सर्च करना है, निकालना है, वो आप इजीली निकाल सकते हो। और ये मैंने मसाले का एक बास्केट बनाया हुआ है। तो सारे मसाले जो भी रहते हैं, जैसे चिकन, मीट मसाले, ये सब इसमें है। और साथ में है ये सिंक, उसके नीचे भी स्टोरेज दिया हुआ है तो काफ़ी कुछ वॉशिंग से रिलेटेड और क्लीनिंग से रिलेटेड चीज़ें मैंने यहाँ पर रखी हुई हैं। Extra garbage bags, cleaning wipes और सेवलॉन, ये सारी चीज़ें मैंने यहाँ पर स्टोर करके रखी हुई है तो काफ़ी अच्छा यूटिलाइज़ हो जाता है ये स्पेस और हैंड वॉश वगैरह रखा हुआ है, आप देख सकते हैं यहाँ पर सेवलॉन रखा हुआ है और ये वाइप्स हैं स्कॉच ब्राइट का एक्स्ट्रा जो थे, ये देखिए विम एक्स्ट्रा जो मेरे पास बॉटल पड़ी थी तो वो मैंने यहाँ रखी हुई है। हैंड वॉश है, फिनाइल रखी हुई हैं, एक्स्ट्रा बॉटल्स जो थी वो मैंने यहाँ स्टोर करके रखा हुआ है। तो इस तरीके से मैंने स्पेस को यूटिलाइज़ किया है। साथ में जो राइट हैंड साइड में आप ऊपर साइड जो देख रहे थे उसमें इस तरीके से मैंने ये कंटेनर्स रखे हुए हैं। ये ट्रांसपेरेंट नहीं कहेंगे, मतलब सेमी ट्रांसपेरेंट है, लेकिन इसमें इजीली आपको देख सकते हो किस तरीके से क्या क्या सामान रखा हुआ है। दाल, पोहा, सेवइयाँ रखी हुई हैं। तो ये दो के जी के कंटेनर्स थे जो कि मैंने सोलिमो के मंगवाए थे अमेज़ोन से। और इस ये देखिए, ये तो मेरा जो प्रीवियस आपने व्लॉग देखा होगा उसमें आपने देखे होंगे कंटेनर्स। और साइड में जो है ये स्टोरेज है, तो यहाँ एक्स्ट्रा जो मग्स मैं अभी जो ख़रीद के लाई थी रिसेंटली वो रखे हुए हैं। अभी तो इन्हें मैंने ओपन भी नहीं किया है। साइड उसके साइड में मैंने जो है ये फ्रिज रखा हुआ है, बड़ा सा फ्रिज है मेरा, ये सेवन हंड्रेड लीटर्स का है। सैमसंग का मैंने ये फ्रिज लिया था, ये टेन इयर्स वारंटी के साथ आया है, डिजिटल इन्वर्टर है और ये जो है स्टील फिनिश में काफ़ी बड़ा रेफ्रिजरेटर है एक्चुअली ये। तो वैसे तो यूटिलाइज़ हो जाता है, हालाँकि इसमें क्योंकि सामान आजकल मैं काफ़ी कुकिंग कर रही हूँ न्यू न्यू थिंग्स, तो मेरे पास बहुत सारा आइटम स्टोरेज के लिए रहता है, तो इस वजह से। और तो चलिए फ्रिज को मैंने किस तरीके से ऑर्गेनाइज़ किया है ये भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये शेल्व्स हैं, ये एक्चुअली मैं फ्रीज़र वाला सेक्शन दिखा रही हूँ आपका, लेफ़्ट साइड वाला। तो यहाँ पर जो मेरे जो कुछ कुछ पैकेट्स जो खुल गए हैं वो मैंने इस कंटेनर्स में रखा हुआ है। सबसे पहले आ, आते हैं ऊपर के साइड, तो यहाँ पर आप स्टील के ये कंटेनर्स देख रहे होंगे। तो इनमें एक्चुअली मैंने रखा हुआ है घी। घी मैं खुद बनाती हूँ, घर पे ही बनाती हूँ और इसलिए इसमें रखा हुआ है क्योंकि चींटियाँ बहुत परेशान कर रही थी तो मैंने इसमें रख दिया। तो यहाँ पर है मेरा एक कंटेनर, इसमें मैंने स्वीट कॉर्न्स रखे हुए हैं। ये कंटेनर्स काफ़ी अच्छे हैं।
हैंडलिंग के लिए, क्योंकि ये प्लास्टिक के हैं तो इजीली आप कहीं भी उठा के रख सकते हो और ऊपर से ओपन करके और जो भी आपको निकालना है सामान निकाल सकते हो। तो ये मेरा अनदर कंटेनर जो है इसमें हैंडल भी है। तो इसमें मैंने काफ़ी कुछ जो पैकेट्स मेरे खुल गए थे और उनको मैंने रबर से टाई करके रखा हुआ है। तो यहाँ आप देख सकते हैं इसमें मेरे बेसन है और मैदा है, काफ़ी कुछ सामान है जो मैंने ओपन पैकेट्स किए हुए थे। तो ये सारी चीज़ें मैंने इसमें स्टोर करके रखी हुई हैं। तो इजी रहता है कि आपके कौन कौन से पैकेट्स ओपन हो चुके हैं और इस तरीके से मैंने लाइनिंग करी है। ये मैंने अमेज़ोन से ऑर्डर किया था, ये रोल आता है। तो इस तरीके से आप आ, कट करके जितना भी मेजरमेंट्स है और आप इस तरीके से स्टोर कर सकते हैं। तो इससे क्या होता है कि एक तो कोई भी चीज़ उस पर गिरे तो वो गंदा नहीं होगा, स्क्रैचेस नहीं आते हैं, सबसे ज़्यादा अच्छी चीज़ ये होती है। तो जो इसके जो शेल्स हैं उस पर स्क्रैच नहीं आएँगे। साथ ही साथ ये देखिए यहाँ पर मैंने लेमन के टुकड़े रखे हुए हैं, पीसेस रख करके छोटे छोटे। तो इससे क्या होता है, ये एक्चुअली नेचुरल डिओड्रेंट है जो कि हमारे स्मेल जो रहती है, थोड़ी बहुत तो स्मेल होती ही है फ्रिज में, तो वो पूरा एब्जॉर्ब कर लेता है और काफ़ी फ्रेश फील देता है जब भी आप डोर ओपन करते हैं। यहाँ पर मैंने कुछ बिस्किट्स वगैरह रखी हुई रैंडमली, चॉकलेट्स, यूवी काफ़ी डेयरी मिल्क वगैरह काफ़ी पसंद करते हैं तो उनके लिए मैंने यहाँ पर ला के रखा है। और अभी तो फेस्टिव सीज़न भी है तो कोई आए जाए तो उनके लिए, बच्चों के लिए कुछ मैं रखती हूँ घर पे थोड़ा बहुत। और यहाँ पर भी मैंने लाइनिंग मैट्स बिछाए हुए हैं और इसके नीचे जो है ये आइस बॉक्स है। तो इसमें जो है इस तरीके से आप टिल्ट करते हो तो इसमें नीचे जो बॉक्स है उसमें आइस आ जाती है। तो अभी तो मैंने इसमें ये आइस बैग रखा हुआ है क्योंकि कभी-कभी यूवी को ज़रूरत पड़ती है तो वो इससे ठंडी सिकाई कर लेते हैं। यहाँ पर भी मैंने साइड में एक नींबू का पीस रखा हुआ है। तो आप, ये बहुत यूज़फुल टिप है कि आप जगह जगह दो तीन जगह नींबू रख दीजिए। यहाँ पर मैंने रखे हुए हैं इस कंटेनर में प्रोसेस चीज़, ये अमूल के हैं, ये क्यूब्स में हैं। और साथ में क्योंकि हमारे घर में काफ़ी बटर पसंद किया जाता है तो यहाँ पर मैंने ये बटर का पैक ला के रखा हुआ है। इसमें भी क्यूब्स फॉर्म में है तो काफ़ी इजी है हैंडलिंग, इजीली टू यूज़ है।
साथ ही यहाँ पर कुछ पीस हैं। तो इस तरीके से मैं स्टोर करके रख लेती हूँ। यहाँ पर भी चीज़ कुछ मैंने रखे हुए हैं, मोज़रेला चीज़ है, पिज़्ज़ा वगैरह और कुछ भी मैं बनाती हूँ उसके लिए। तो इस तरीके से मैंने ये बास्केट को ऑर्गेनाइज़ किया है। उसके नीचे भी एक बास्केट है, तो उसमें देख लेते हैं क्या क्या है। तो जो अन ओपन पैक्ड हैं वो मैंने इसमें रखे हुए हैं, जैसे कि सेवइयाँ हैं और बहुत सारा आइटम है, मैदा, बेसन वगैरह वगैरह। इसमें रखने से क्या रहता है कि ये फ्रेश बने रहते हैं, कीड़े नहीं पड़ते हैं जल्दी। और साथ में यहाँ पर कुछ हॉर्लिक्स का बॉक्स है जो कि अभी ओपन नहीं हुआ है। और ये नारियल है, अभी दिवाली आ रही है तो क्या बनाना है उसके लिए मैंने सोचा है। तो फ्रीज़र वाला सेक्शन मैंने कुछ इस तरीके से ऑर्गेनाइज़ किया है। तो राइट साइड वाला जो सेक्शन है वो फ्रीज फ्रिज का सेक्शन है। तो इसको मैंने कुछ इस तरीके से ऑर्गेनाइज़ किया हुआ है। अपर वाला जो ये शेल्फ़ है इसमें कुछ इस तरीके से रैंडमली चीज़ें रखी हुई हैं, जैसे कि जो लेफ़्ट ओवर फूड वगैरह या वो भी रखती हूँ मैं। साथ में ये तो मेरा मैंने चिकन को मैरिनेट करके रखा हुआ है वो है। और यहाँ पर कुछ और रैंडमली चीज़ें रखी हुई हैं, तो उनको मैंने इस तरीके से यहाँ दही रखा हुआ है। इसमें मेरा घी है जो हम रेगुलर यूज़ करते हैं वो घी रखा है। और यहाँ पर थ्री एग्स हैं, ये एक्चुअली थोड़े से क्रैक हो गए थे इसलिए मैंने उनको अलग करके रखा हुआ है, तो इसको मैं दूसरे कामों में ले लूँगी। तो ये था मेरा अपर वाला शेल्फ़। उसके नीचे ये इस तरीके से ट्रे है, एक्चुअली इसमें बॉटल वगैरह आप रख सकते हो हॉरिजॉन्टली। और ये यहाँ पर मैंने दूध रखा हुआ है, दूध को हमेशा ढक कर रखिए। ये इसमें मलाई स्टोर करती हूँ मैं और इससे मैं घी बनाती हूँ। साथ में मैंने फ्रूट्स कट करके रखे हुए हैं। और यहाँ पर भी मैंने एक लेमन पीस रखा हुआ है।
और साथ में मैंने मैट बिछाई हुई है। और इसके नीचे वाले सेक्शन में देखिए, यहाँ पर जो है मैंने शुगर रखी हुई है, sugar container obviously to protect it from the ants. और यहाँ कुछ रैंडमली चीज़ें रखी हुई हैं। यहाँ रोटी भी, इवन रोटी भी मैं फ्रिज में ही रख रही हूँ क्योंकि बहुत चींटियाँ बहुत परेशान कर रही हैं। कुछ में चिक्की का पैकेट है, ये ड्राई फ्रूट्स जो हम खा रहे होंगे वो रखा हुआ है। और साथ में ये कंटेनर में मैंने धनिया जो कि मैंने साफ़ करके रखी हुई है, साथ में नीचे एक बॉक्स है, ये ब्रेड बॉक्स है। और साइड में है अंडे की ट्रे। तो अंडे को मैंने वॉश करके ड्राई करके अच्छे तरीके से ऑर्गेनाइज करके इस ट्रे में रखा हुआ है। तो ये दो ट्रे में अंडे हैं, नीचे वाले बास्केट में मैंने फ्रूट्स रखे हुए हैं। तो आप भी इस तरीके से पाइनएप्पल को कट करें तो ऊपर से फॉइल लगा के आप स्टोर करके रख सकते हैं। ये बहुत ही बढ़िया, इससे जो पाइनएप्पल है काफ़ी दिनों तक फ्रेश बना रहता है, अदरवाइज़ वो जो ऊपर से ना थोड़ा सा ड्राई होने लगता है, पुराना सा होने लगता है। उसके नीचे वाले सेक्शन में जो है मैंने वेजीज़ रखी हुई हैं, ग्रीन वेजीज़। तो इस तरीके से मैंने मैश पाउच चीज़ जो मैंने मंगवाए थे अमेज़ोन से उसमें रखा हुआ है। तो इस तरीके से स्टोर करके रखा है ताकि काफ़ी दिनों तक फ्रेश रहें। तो उसके बाद जो आ, आ जाते हैं हमारा डोर में, तो डोर में अपर वाला शेल्फ जो है इसमें मैंने जैम, चटनी, सॉसेस, मेयोज़ ये सब मैंने रखा हुआ है इस तरीके से, ताकि मैंने सेक्शन वाइज डिवाइड कर दिया है जिससे कि मुझे याद रहे कि मेरा जो चटनी है या जैम वगैरह सेक्शन इधर है। उसके नीचे वाले शेल्फ में मैंने ड्राई फ्रूट्स रखे हुए हैं। तो यहाँ मेरे आलमंड्स हैं। ये वाला कंटेनर आपने मेरे प्रीवियस वीडियो में ज़रूर देखा होगा, मैंने यहाँ लोकल परचेजिंग करी थी और साथ में मेरे डेट्स हैं। अब ठंड आ रही है तो डेट्स वगैरह तो खाना बनता है। तो ये रहे मेरे ड्राई फ्रूट सेक्शन। उसके नीचे वाला सेक्शन है ड्रिंक्स का, सॉफ्ट ड्रिंक्स का। तो यहाँ पर मैंने कुछ ग्रीन कॉफ़ी रखी है और ये हॉर्लिक्स है, साइड में है ग्लूकोज और उसके साइड में है पीडियाश्योर। तो मैंने इस तरीके से कंटेनर में निकाल के रख लिया है पीडियाश्योर। तो ये हमारा ड्रिंक्स सेक्शन है। उसके नीचे वाला कंटेनर जो है शेल्फ मैंने एम्प्टी रखा है कुछ भी रखने के लिए। इसमें भी मैंने मैट बिछाई हुई है ताकि कोई भी स्क्रैचेस ना आए।
उसके नीचे वाले सेक्शन है चाइनीज़ वाला तो यहाँ मैंने sausages, vinegars, tomato sauce, soya sauce, chilli sauce इस तरीके से मैंने इसको करा हुआ है। तो ये इस तरीके से डोर को मैंने ऑर्गेनाइज़ किया है, आप देख सकते हैं। तो ये है मेरे फ्रिज का ओवरऑल लुक। तो आप देख सकते हैं मैंने किस तरीके से ऑर्गेनाइज़ किया है। आप इससे भी कुछ टिप्स ले सकते हैं। अगर आपको कोई टिप अच्छी लगी हो तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा, बताइएगा कि आपको कौन सा मुझे और मेरा किया हुआ ऑर्गेनाइज वे अच्छा लगा या नहीं अच्छा लगा, दोनों आप बता सकते हैं। और या कुछ सजेशंस हो तो ज़रूर मुझे बताइएगा कि आपको किस तरीके से और मुझे ऑर्गेनाइज वे में रखना चाहिए अपने फ्रिज को। तो फ्रिज के ही जस्ट जो ऊपर है इस तरीके से मैंने कुछ एमडीएफ बोर्ड का कुछ ज़िगज़ैग पैटर्न का डिज़ाइन बनवाया हुआ है, उसमें लाइटिंग है, काफ़ी अच्छा लगता है। तो ये था मेरा आज का video. I hope you like it. Thank you for watching.